नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा के रोडवेज विभाग में जल्द ही नई भर्ती आने की पूरी पूरी संभावना है। ड्राइवर और कंडक्टर के पदों के ऊपर ये भर्ती आएगी। ये बात हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एक बड़ी खबर आई है जिससे ये पूरी संभावना बन रही है कि ड्राइवर और कंडक्टर के पदों के ऊपर जल्द ही नई भर्तियां आने वाली हैं। अगर आप इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए आप देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। ये खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है साथियों। देख सकते हैं कि हरियाणा के रोडवेज के बेड़े में तीन हज़ार नई बसें जोड़ने की कवायद। जी हाँ साथियों, जो फिलहाल परिवहन मंत्री हैं पंडित मूलचंद शर्मा जी, तो उन्होंने प्री बजट में ये चर्चा की है कि तीन हज़ार नई बसें हैं वो हरियाणा के जो रोडवेज विभाग के बेड़े में है वो शामिल की जाएं। तो साथियों, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सौ दो सौ बसें भी नहीं है, तीन हज़ार बसें अगर रोडवेज विभाग में शामिल होती हैं तो उसके लिए कर्मचारियों की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो ड्राइवर और कंडक्टर के पदों के ऊपर नई भर्ती जल्द ही आने की संभावना है, क्योंकि ये जो तीन हज़ार बसें की बारे में कहा गया है ये बहुत ही जल्द इसका प्लान किया जा रहा है। पूरी खबर देख लेते हैं कि मंत्री जी की ने प्री बजट चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री मनोहर लाल व अन्य मंत्रियों के सामने अपना एजेंडा रखा। परिवहन मंत्री ने दैनिक सवेरा को बताया कि गत सोमवार को हुई प्री बजट चर्चा में उन्होंने कहा है कि हरियाणा रोडवेज के बेड़े में अब उनतीस सौ बसें रह गई है। किलोमीटर स्कीम की लगभग पाँच सौ चालीस बसें हैं। उन्होंने कहा कि आज प्रदेश की जनता को बसों की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि यह आम जनता की सवारी है। उन्होंने कहा कि पहले से ही आठ सौ नौ बसें खरीदने का आदेश जारी हो चुका है और इन बसों के अलावा दो हज़ार नई बसों की ज़रूरत है। मंत्री जी ने कहा कि इन पर अन्य मंत्रियों ने भी हाँ कही है और मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने भी हाँ भर दी है। उन्होंने कहा कि नई बसें अप ही खरीदेंगे, यानी कि बॉडी के साथ बनी हुई खरीदेंगे, क्योंकि कंपनियां अब बॉडी के साथ बसें बना रही हैं। तो साथियों, जल्द ही इन बसों के आने की पूरी पूरी संभावना है। और आपको भी पता है कि जब बसें चलेंगी तो उनके लिए कर्मचारियों की ज़रूरत पड़ेगी। दो हज़ार बसें और शामिल करने के लिए कहा गया है और आठ सौ नौ बसें खरीदने का आदेश पहले ही हरियाणा सरकार है वो जारी कर चुकी है। तो साथियों, बड़ी अपडेट है। जो भी कैंडिडेट, अगर किसी कैंडिडेट के पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो हैवी ड्राइविंग लाइसेंस बनवा ले, और अगर किसी कैंडिडेट के पास कंडक्टर का लाइसेंस नहीं है तो वो फर्स्ट एड करके और अपना कंडक्टर का लाइसेंस भी बनवा ले। ये दोनों भर्तियां जल्द ही आने वाली हैं। ऐसी अपडेट अगर आपको रेगुलर चाहिए तो चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।